Hey guys, welcome to channel exam Guruji. उम्मीद करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे और आप जिस किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो भी अच्छी चल रही होगी। तो गाइस, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 12 अक्टूबर को जो शिफ्ट 3 में पेपर हुआ था उसके QUANT वाले पार्ट को, यानी कि मैथमेटिक्स के जो क्वेश्चन थे उनको हम डिस्कस करेंगे। और जैसे कि रिक्वेस्ट आई थी कि क्वेश्चन जो है वो इंग्लिश में भी होना चाहिए, तो आज की वीडियो में क्वेश्चन जो है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में हमने लिए हैं, यानी कि बाइलिंगुअल है। जिस तरीके से आपका एग्जाम होता है वैसा ही है, यानी कि हिंदी वालों के लिए हिंदी में वो पढ़ सकते हैं और जो इंग्लिश मीडियम से हैं, इंग्लिश में क्वेश्चन पढ़ते हैं तो उनके लिए इंग्लिश में भी है। ठीक है, तो वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें जो भी SSC CHSL के एस्पायरेंट हैं, और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में देना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो गाइस, जो ये थर्ड शिफ्ट है, ठीक है, 4 से 5 बजे के बीच में ये हुई थी, 4 से 5 तक थर्ड शिफ्ट हुई थी, तो उसी को डिस्कस करेंगे। तो पहला क्वेश्चन जो है वो है, 3 वर्ष पहले पति, पत्नी और उसके बच्चे की औसत आयु 26 वर्ष थी और 5 वर्ष पहले पत्नी और बच्चे की औसत आयु 20 वर्ष थी। तो हमें बताना है पत्नी, पति की वर्तमान आयु, यानी कि इंग्लिश में देखें क्वेश्चन नंबर 18 था ये। 3 years ago the average age of a husband, wife and child was 26 years and that of the wife and the child 5 year ago was 20 years. The present age of the husband, यानी कि प्रेजेंट एज, अभी उसके हस्बैंड की एज क्या है वो हमें बताना है। तो अगर हस्बैंड को एच से, वाइफ को डब्ल्यू से, प्लस चाइल्ड को सी से मैं डिनोट करूं और उनकी एज निकालूं 3 साल पहले की, ठीक है, तो 26 गुणा 3 यानी कि छः तीन अट्ठारह, एक तीन छः, सेवेंटी एट ईयर्स इनकी टोटल एज हो गई। कब? 3 साल पहले, ठीक है। अब जो दूसरी स्टेटमेंट है कि 5 वर्ष पहले वाइफ प्लस चाइल्ड की जो एज थी वो कितनी थी वो निकाल लेते हैं। उनका एवरेज जो था वो 20 साल था और दो लोग हैं तो 20 दूनी 40, 40 साल कब? 5 साल पहले, ठीक है। तो हम इसको इक्वल कर लेते हैं, या तो इसको 5 साल की तरफ को ले जाते हैं या फिर इसको 3 साल की तरफ, यानी कि 2 साल इसमें प्लस करना पड़ेंगे। 2 साल का मतलब 2 साल इसकी एज बढ़ाना पड़ेगी और 2 साल बच्चे की, तो टोटल एज जो बढ़ेगी वो 4 साल की बढ़ेगी, यानी कि 44 इयर्स हो गए। कब? 3 साल पहले दोनों की, वाइफ की और चाइल्ड की 44 इयर्स की एज थी। अब मैं 78 में से 44 माइनस कर देता हूं, चार तीन, तो ये चौंतीस ईयर जो आई है वो किसकी है, हस्बैंड की। चौंतीस साल जो एज आई है वो किसकी आई है, हस्बैंड की। और कब की आई है, तीन साल पहले की, क्योंकि ये एज जो है ये वाली एज थ्री इयर्स बिफोर की है, तो प्रेजेंट के लिए मुझे तीन साल इसमें ऐड करना पड़ेंगे, तो ये हो गई थर्टी सेवन ईयर, यानी कि पहला वाला ऑप्शन जो था वो इसमें सही है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि two x plus y is equal to six और x y is equal to four, then हमें बताना है कि eight x cube plus y cube का मान क्या है। If 2x plus y is equal to 6 and xy is equal to 4, then find the value of 8x cube plus y cube. तो ये बनाने के लिए सबसे पहले हमें थोड़ा सा इसमें संशोधन करना पड़ेगा, यानी कि amendment two x cube plus y cube. मैं इसको इस फॉर्म में लिख रहा हूँ क्योंकि ये मैं एज अ ए और बी देखूंगा तो ये a cube plus b cube का फार्मूला बन जाएगा, तो आसानी रहेगी सॉल्यूशन फाइंड करने के लिए। मुझे पता है a cube plus b cube क्या होता है, ए प्लस बी और a square plus b square minus a b. ठीक है, ये आपको भी शायद पता होगा, नहीं पता हो तो ये नोट कर लीजिए, काफी काम आएगा आगे भी। ठीक, तो यहाँ पर ए क्या है मेरे लिए टू एक्स है और बी क्या है, वाई है। ठीक, मेरे पास वैल्यू किस किस चीज़ की है, ए प्लस बी यानी कि टू एक्स प्लस वाई की वैल्यू है, ए बी की वैल्यू भी है यानी कि एक्स वाई की भी। ठीक, तो अगर इसमें देखें हम, चलो इसको फार्मूले में फिट कर लेते हैं, तो two x plus y, confusion ना हो जिससे, और ये टू एक्स यानी कि four x square plus y square minus two x y, इसकी हमें वैल्यू फाइंड करनी है। तो ये चीज़ है हमारे पास, ये चीज़ भी हम निकाल सकते हैं एक्स वाई से, इसकी टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, बट ये नहीं है, तो ये कहाँ से निकलेगा, यहाँ करेंगे हम दोनों साइड इसका स्क्वायर, तो ये मिलेगा four x square plus y square plus two a b होता है, तो टू मल्टीप्लाई टू एक्स है और मल्टीप्लाई वाई, और ये छः का स्क्वायर छत्तीस हो गया। ठीक है, तो यहाँ से four x square plus y square is equal to thirty six, और ये वाला पार्ट जो प्लस का है इधर आके माइनस का हो जाएगा, और दो दूनी चार और एक्स वाई की वैल्यू है चार, तो चार गुणा चार मतलब सोलह। ठीक है, ये हो गया ट्वेंटी, तो वैल्यू मुझे फाइंड हो गई four x plus y square की ट्वेंटी। यहाँ पुट कर देंगे हम वैल्यू, ठीक है, eight x cube plus y cube is equal to two x plus y की वैल्यू है six, four x plus y square की वैल्यू है ट्वेंटी माइनस एक्स वाई की वैल्यू है चार, लेकिन यहाँ पर है टू, तो टू से मल्टीप्लाई होके ये हो जाएगा एट, तो छः गुणा बारह और यहाँ पर सेवेंटी टू, यानी कि थर्ड वाला ऑप्शन इसका करेक्ट होगा।
आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उस वृत्त की त्रिज्या क्या है जिसका क्षेत्रफल 15 सेंटीमीटर 8 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो वृत्तों के क्षेत्रफल के योगफल के बराबर है। What is the radius of the circle whose area is equal to the sum of the areas of two circle whose radii are 15 centimetre and 8 centimetre. तो हमें एरिया फाइंड करना है किसका, उस सर्किल का या उस वृत्त का जिसका एरिया किसके बराबर है, मतलब के जिसका पंद्रह सेंटीमीटर और सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो वृत्तों का उनका क्षेत्रफल निकालें और उसको ऐड करें उसके बराबर है। तो पहले तो इसका क्षेत्रफल और इसका क्षेत्रफल यानी कि एरिया निकाल लेते हैं। एरिया कैसे निकालते हैं, पाई आर स्क्वायर होता है तो मैं इसको आर वन बोल देता हूँ और ये are to है रेडियस। तो पहले वाले का हमारा निकलेगा पाई पंद्रह का स्क्वायर होता है दो सौ पच्चीस, ठीक है, और दूसरे वाले का निकालेंगे तो पाई और आठ का स्क्वायर होता है चौंसठ, ठीक है। पाई में मैं इसलिए रख रहा हूँ कि अभी हमें इसको ऐड करना है, तीसरे वाले का फाइंड करना है। तो इन दोनों को अगर ऐड करूं तो जो हमें जिस वृत्त की त्रिज्या निकालना है उसका क्षेत्रफल निकलेगा। तो ये हो गया 289 पाई, ठीक है, यानी कि फाइनली जो जिसकी हमें रेडियस फाइंड करनी है पाई आर स्क्वायर, ठीक, ये हमें फाइंड हो गया। लेकिन हमें फाइंड करनी है त्रिज्या यानी कि रेडियस फाइंड करनी है, तो पाई से पाई कैंसिल आउट और आर की वैल्यू हो गई 17। जब 289 का स्क्वायर रूट निकालेंगे तो 17 आएगा। That mean option number third जो है वो इसका करेक्ट होगा। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि दो संख्याओं का योगफल 11 है और उनके वर्गों का योगफल पैंसठ है तो उनके घनों का योगफल हमें बताना है। इंग्लिश में if the sum of two numbers is 11 and the sum of their squares is 65 then the sum of their cubes will be, यानी कि अगर मैं कहूं कि x और y दो नंबर हैं तो उनका जो सम है वो योगफल जो है वो कितना है, 11 है। इनका स्क्वायर कर दूं तो 65 होगा इनका सम। बताना क्या है हमें, x cube plus y cube बताना है, ठीक है। तो अगर मैं इसका स्क्वायर कर दूं दोनों साइड यहाँ पे तो कितना होगा, x square plus y square plus two x y is equal to one two one. इसकी वैल्यू मुझे पता है 65 है, ठीक है, और 65 को इधर ले जाएंगे तो ये बचेगा two x y is equal to ग्यारह में से पाँच गए छः और ग्यारह में छः गए पाँच, और x y is equal to twenty eight.
एक्स वाई की वैल्यू मुझे ट्वेंटी एट मिल गई है, ठीक है। तो या तो हम सीधे डायरेक्टली यहाँ से कर सकते हैं, इसके फैक्टर कर लेंगे तो सात चौका अट्ठाईस, ठीक है। क्रॉस चेक कर लेते हैं एक बार, सात प्लस चार ग्यारह होता है, बिल्कुल ठीक है। सात का स्क्वायर उनचास और वाई का स्क्वायर यानी कि चार का स्क्वायर सोलह, ये सिक्सटी फाइव होता है, बिल्कुल ठीक। तो यहाँ से कंडीशन फिट कर रहा है, तो यहाँ पर सात का क्यूब प्लस फोर का क्यूब, ठीक। थ्री फोर थ्री प्लस चौंसठ, चार तीन सात, छः चार दस का जीरो एक और चार सौ सात, ऑप्शन नंबर एक। या फिर हमने जो अभी पिछले क्वेश्चन में जो क्यूब वाला फार्मूला पढ़ा था वहाँ वैल्यू पुट करके इसको वहाँ से भी हम निकाल सकते हैं, तो वो भी हम देख लेते हैं, ठीक है। पेन चेंज कर लिया। फार्मूला था यानी कि x cube plus y cube बराबर एक्स प्लस वाई और x square plus y square minus x y. X plus y की वैल्यू ग्यारह है, x square plus y square की पैंसठ है और माइनस एक्स वाई की वैल्यू हमने निकाली है ट्वेंटी एट। ग्यारह पंद्रह में से आठ गए सात और पाँच में दो गए तीन, ठीक है। इसकी मल्टीप्लाई होगी ग्यारह सत्तर सतहत्तर, कैरी किया सात, ग्यारह तीन तैंतीस और सात चालीस, चार सौ सात, ठीक है। तो यहाँ से भी हम कर सकते हैं या फिर यहाँ से हिट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है बार ग्राफ से, और बार ग्राफ में मतलब ये वेतन दे रखा है, ब्याज दे रखा है, कर दे रखा है और बचत दे रखा है। चार चीजें उन्होंने दे रखी हैं, यानी कि सैलरी, एक्सपेंडिचर, टैक्स और उनकी सेविंग, ठीक है। तो पूछा क्या है, वेतन के प्रतिशत के रूप में सबसे अधिक बचत निम्न में से किसकी है। सबसे ज्यादा बचत की बात चल रही है, यानी कि येलो कलर वाला हमको फाइंड करना है, ठीक है। और प्रतिशत की बात कर रहे हैं यानी कि PERCENTAGE की। तो अगर हम पहले वाले एक ही देखें तो इसमें तो क्या है, सब आपको चारों चेक करना ही पड़ेगा, कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं, कुछ नहीं इसमें, ठीक है। तो ठीक है, मल्टीप्लाई हंड्रेड, दो जीरो और एक जीरो, यहाँ से क्या मिलेगा, बारह चौका अड़तालीस और दो सात, बारह छंग बहत्तर, छियालीस पॉइंट समथिंग कुछ आएगा, फोर्टी सिक्स पॉइंट समथिंग, ठीक है, ए के लिए। फिर बी का देखते हैं, बी का है nine five five zero hundred, दो जीरो, तो ये हो गया अठारह पंजे नब्बे, पाँच बचे और पचपन हो गया, अठारह तीन चौवन, यानी कि फिफ्टी थ्री पॉइंट समथिंग कुछ आएगा। बाकी सी का देखते हैं, eight nine double zero divided by salary कितनी थी यहाँ पर, पंद्रह हजार, ठीक है, दो ज़ीरो यहाँ कैंसिल आउट, एक ज़ीरो ये कट गया, तो यहाँ मिलेगा हमें पंद्रह पंजे पिछहत्तर और पंद्रह नीमा एक सौ पैंतीस, फिफ्टी नाइन पॉइंट समथिंग कुछ आएगा, ठीक है। और डी वाला देखेंगे, चौरानवे सौ डिवाइडेड बाई सोलह हज़ार यानी कि सिक्सटीन थाउजेंड मल्टीप्लाई हंड्रेड, दो ज़ीरो एक ज़ीरो, तो सोलह पंजे अस्सी, ठीक है, हाँ, या फिर इसको और छोटा कर लो, दो अट्ठे सोलह, दो चौकट दो सत्ते चौदह, ठीक, और छोटा हो जाएगा चार, दो से काटा दो तीन चार, दो तीन छः, तो ये चार पंजे बीस, बच्चे कितने यहाँ पर तीन चार सत्ते अट्ठाईस, फिफ्टी सेवन आ गया। तो क्लियरली हमें शो हो रहा है कि सी वाला जो ऑप्शन है यानी कि फिफ्टी नाइन पॉइंट समथिंग जिसका होगा वो हाईएस्ट होगा, ठीक, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट होगा। तो चारों ऑप्शन हमें फाइंड आउट करने हैं, उसके बाद ही हम बता सकते हैं कि कौन सा वाला होगा, इसमें कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं है। अगला क्वेश्चन है, यदि x का y पर बाईस परसेंट और y का थर्टी परसेंट बराबर है तो y और x का रेशियो हमें बताना है। तो ये हंड्रेड तो नीचे नीचे का कट गया और इसको इधर ले जाते हैं, ठीक है, नंबर्स को, और ये x को इधर ले आते हैं। तो y अपॉन एक्स बराबर ट्वेंटी टू अपॉन थर्टी, दो से काटेंगे पंद्रह और ये आ गया ग्यारह, तो ग्यारह इस टू पंद्रह का रेशियो आएगा, ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट है त्रिकोणमिति यानी कि ट्रिग्नोमेट्री से sine square plus cos sine square पैंतालीस प्लस कॉस स्क्वायर पैंतालीस का मान बताना है। What is the value of sine square forty five plus cos square forty five. हमें पता है इसकी वैल्यू होती है one upon under root two, but square लगा तो स्क्वायर लिख देंगे, और इसकी वैल्यू भी one upon under root two होती है, स्क्वायर लगा तो स्क्वायर लिख देंगे। One upon two plus one upon two that mean one, यानी कि option number two is the correct answer for this question. अगला क्वेश्चन है, यदि किसी त्रिभुज की तीन भुजाएं 11 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर और 13 सेंटीमीटर हैं तो दिए गए त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा। ठीक है, if the three sides of a triangle are 11 centimetre, 12 centimetre and 13 centimetre then what is the area of the given triangle. ठीक है, तो ये हेरोन्स फार्मूला लगा के हम इसको सॉल्व कर लेंगे। सेमी पेरीमीटर निकालेंगे यहाँ से 11 प्लस 12 प्लस 13। अगर नाइन्थ में आपने पढ़ा है तो ये हेरोन्स फार्मूला का एक चैप्टर खुद में दे रखा है। ठीक है, तो ये हो गया छत्तीस बटा दो और ये आ गया अट्ठारह, यानी कि सेमी पेरीमीटर आ गई हमारी अट्ठारह। ट्रायंगल का एरिया निकालेंगे तो ये होता है अंडर रूट एस यानी कि semi perimeter, S minus A यानी कि पहली साइड माइनस करेंगे, ब्रैकेट एस माइनस बी यानी कि दूसरी साइड माइनस करेंगे सेमी पेरीमीटर से, और फिर तीसरी साइड पे निकालेंगे। तो ये होगा अंडर रूट एटीन, और पहली साइड जब निकालेंगे तो अट्ठारह में से ग्यारह जाएगा तो बचेगा सात, दूसरी वाली में अट्ठारह में से बारह जाएंगे तो बचेंगे छः, फिर बचेंगे पाँच। अब ये अठारह को मैं अगर ऐसे फैक्टराइज कर देता हूँ, छः तीन अठारह, सात छः और पाँच, ये तो हुआ। तो एक छः तो बाहर आ जाएगा और अंदर बचेगा सात तीन इक्कीस और इक्कीस पंजे एक सौ पाँच, छः रूट एक सौ पाँच होगा उस ट्रायंगल का एरिया, ठीक है। और ये है सब कुछ सेंटीमीटर में, तो सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, ऑलरेडी पहले से दे रखा है, बस हमें वैल्यू फाइंड करनी थी। नेक्स्ट है, एक सीलिंग फैन का अंकित मूल्य तीन हजार दो सौ पचास रुपए है, दुकानदार इस पर एट परसेंट की छूट देता है, तो सीलिंग फैन का विक्रय मूल्य क्या है? The mark price of a ceiling fan is three thousand two hundred fifty rupees and the shopkeeper allow a discount of eight percent on it. What is the selling price of the fan? ठीक, तो बत्तीस सौ पचास रुपये है, आठ परसेंट की छूट दे रहा है, यानी कि सौ में से माइनस होगा, बचेगा नाइन्टी टू, यानी कि नाइन्टी टू पे नाइन्टी टू परसेंट पे उसको बेचना है। तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट, पाँच से काटेंगे पाँच दूनी दस, पाँच छक्का तीस, पचम पच्चीस, और ये होगा दो चौका आठ, दो छंग बारह, यानी कि सिक्सटी फाइव और फोर्टी सिक्स की मल्टीप्लाई कर लेंगे, छः पंजे तीस, छः चंग छत्तीस और तीन उनतालीस, पाँच चौका बीस और छः चौका चौबीस, दो छब्बीस, जीरो नौ छः तीन नौ, दो हज़ार नौ सौ नब्बे, यानी कि two two thousand nine hundred ninety rupees. Option number third is the correct answer. अगला क्वेश्चन है बार ग्राफ से, ठीक है, और उसमें पूछा गया है कि वेतन के प्रतिशत के रूप में सबसे कम कर की बात चल रही है, यानी कि कर वाला जो ये वाला पार्ट है इसकी बात कर रहे हैं, ये कर कम, सबसे कम कर का निम्न में से किसका है, ठीक। तो फिर से हमें सारे ऑप्शन देखना पड़ेंगे, सब सब का सारी कैलकुलेशन करना पड़ेगी। तो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। सी वाला जैसे कि आपको क्लियरली दिख रहा है, तो इसको चेक, मैं आपको तरीका बता देता हूँ कि आपको कैसे करना है, ठीक है। वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी इसलिए सारी कैलकुलेशन नहीं कर सकते यहाँ पर अभी। तो ये उठाना है, ठीक है। ये चार पार्ट है मैंने जो टिक लगाए हैं, आपको सब ऐसे ही करना है, सबका कैलकुलेशन करके। ये पंद्रह हज़ार गुणा दो जीरो सौ दो जीरो कट गया, ये मतलब सैलरी पे निकालना है, ठीक है। तो सबका ये लेना है और ये नीचे वाला पार्ट ये कट गया, एक जीरो से एक जीरो ये कट गया, पाँच तीन पंद्रह, पाँच ग्यारह, तो ये थ्री पॉइंट दो, थ्री पॉइंट सिक्स, बाकी सब इससे ज़्यादा होंगे, जो भी आप कैलकुलेट करेंगे वो सब ज़्यादा होंगे। ये फिर भी कर लेते हैं हम, ये बी वाला करके देखते हैं, ठीक है। नाइन नौ सौ पचास और इसका है अट्ठारह हज़ार मल्टीप्लाई हंड्रेड, दो ज़ीरो, तो ये अठारह पंजे नब्बे, ठीक है, फाइव पॉइंट समथिंग आएगा। तो सब ये बाकी जो बचे वो भी इससे ज़्यादा आएंगे। तो ऐसे ही आपको करना है बाकी, लेकिन करना सबकी कैलकुलेशन है, उसी के बाद हमें पता लग पाएगा, ठीक। अगला क्वेश्चन है, एक दिन में दस घंटे कार्य करते हुए श्याम किसी कार्य को बारह दिन में पूरा कर सकता है। आठ दिन में कार्यों को पूरा करने के लिए उससे एक दिन में कितने घंटे काम करना चाहिए या कार्य करना चाहिए। Shyam can complete a task in twelve days by working ten hours a day. How many hours a day should be should he work to complete the task in eight days? तो एम वन डी वन वाला फार्मूला यहाँ पर यूज करेंगे। दस घंटे हैं और बारह दिन हैं, आठ दिन है और एच फॉर आवर्स यानी कि घंटे हमें फाइंड करने हैं। चार दूनी आठ होता है, चार तिया बारह होता है और दो पंजे दस होता है। तो एच बराबर पाँच तिया पंद्रह, ये आ जाएगा answer option number two. Next question है, समकोण त्रिभुज में समकोण बनाने वाली दो भुजाओं की लंबाई 21 सेंटीमीटर है और 20 सेंटीमीटर है। इस त्रिभुज के परिवृत्त की त्रिज्या क्या हो, होगी, ठीक है। इंग्लिश में the length of the two side forming the right angle of a right angle triangle are 21 centimetre and 20 centimetre. What is the radius of the circle circumscribing the triangle? तो अगर ट्रायंगल हम बनाएं तो वो ऐसा होगा, राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक। और ये इसकी बात कर रहा है, मतलब कि बाहर से इसमें सर्किल बना हुआ है, ठीक है। तो आर्ट अच्छी नहीं है, इस पर हंसना मत। तो ये हमें फाइंड करनी है। तो ये क्या होगा, इसकी यहाँ से यहाँ तक रेडियस होगी। दैट मीन के जो हाइपोटेनियस है, अगर इसका आधा पार्ट हम आधा पार्ट कर दें तो हमें रेडियस फाइंड हो जाएगी, और रेडियस ही हमसे पूछ रहा है, ठीक है। तो अभी हमें करना क्या है, इस हाइपोटेनियस को फाइंड करेंगे। वो कैसे करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम लगा के। पाइथागोरस थ्योरम क्या होती है कि हाइपोटेनियस का स्क्वायर इज इक्वल टू होता है परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। हिंदी में बात करें तो कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ठीक। तो कर्ण यानी कि हाइपोटेनियस या कर्ण हमें फाइंड करनी है। आधार हमारा है 21, 21 का स्क्वायर प्लस लंब है हमारा 20, 20 का स्क्वायर। ये हो गया 441 प्लस 400 और ये हो गया 841, ठीक। दैट मीन अगर हम यहाँ पर कर्ण या फिर एच, ठीक है। हाइपोटेनियस निकालें तो इसका स्क्वायर रूट निकालेंगे तो 21 आ जाएगा, 29, ठीक है। और 29 का हाफ कर देंगे तो हमें मिल जाएगी रेडियस, डेट मीन 14.5 सेंटीमीटर, और यही है हमारा इस क्वेश्चन का आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 350 मीटर लंबी रेलगाड़ी 250 मीटर लंबे पुल को 20 सेकंड में पार करती है, तो रेलगाड़ी की चाल बतानी है, वो भी किलोमीटर पर आवर में। A train of a length 350 meter crosses a bridge of length 250 meter in 20 seconds. What is the speed of the train in kilometer per hour? तो हम इस तरीके के क्वेश्चन जब करते हैं तो जो पुल की लंबाई होती है और जो ट्रेन की लंबाई होती है वो कर देते हैं ऐड, वो हो जाएगी 600 मीटर डिवाइडेड बाई 20 सेकेंड, मतलब कि जितना टाइम उस ट्रेन ने लिया। इस जैसे कि मान लो ये ब्रिज है और ये कोई ट्रेन आ रही है, ठीक है, तो ट्रेन जब क्रॉस करेगी तो ये पूरी पार हो जाएगी ना, डेट मीन कि ट्रेन की लंबाई और इस पुल की लंबाई ऐड होती है। यहाँ से हमें ये क्लियर हुआ, ठीक। अब चाल का जो फार्मूला है, चाल बराबर क्या होता है, स्पीड बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय। तो इतनी दूरी तो ही उसने पार की, तो वो हो गई 600, समय हो गया 20 सेकंड, और हमें निकालना है इसे किलोमीटर पर आवर में। ये पाँच बारह, ठीक है, और टू सिक्स ट्वेल्व, सिक्स गुणा एटीन, आठ छंग अड़तालीस, छः कम छः चार, एक सौ आठ, एक सौ आठ किलोमीटर पर आवर की स्पीड है उस ट्रेन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 8 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के दो समांतर स्पर्श रेखाओं के बीच की दूरी ज्ञात करिए। What is the distance between two parallel tangent of a circle of radius 8 centimetre. मान लो कि ये ट्रायंगल है हमारा, ठीक है, दो समांतर स्पर्श रेखाओं के बीच की दूरी पूछ रहा है, तो समांतर तो ये होंगी और इनकी बीच की दूरी क्या होगी, यही तो है, यानी कि जो इसका डायमीटर है या फिर जिसको हम व्यास बोलते हैं। अगर त्रिज्या उसने 8 दे रखी है तो डायमीटर कितना हो गया 16, तो यानी कि 16 ही इनकी दूरी हो गई। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, 13 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर त्रिज्या के दो संकेंद्रित वृत्त हैं, बड़े वृत्त की जीवा की लंबाई ज्ञात करें जो छोटे वृत्त को स्पर्श करती है। Two concentric circles are of radius 13 centimeter and 5 centimeter. The length of the chord of the larger circle which touch the smaller circle. तो एक बड़ा सा सर्कल बनाते हैं और एक छोटा सा सर्कल बनाते हैं, सेंटर दोनों का सेम ही है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ तक इसकी ये खींच दूं तो ये क्या होगी, इसकी रेडियस या फिर त्रिज्या किसकी, छोटे वाले सर्कल की या स्मॉल वाले सर्कल की, वो कितनी दे रखी है 5।
अगर मैं इसको यहाँ तक खींच दूँ तो ये बड़े वाले सर्किल की त्रिज्या हो गई और ये कितनी दे रखी है, तेरह। अब वो कह रहा है कि इसकी जो कॉर्ड है वो टच करते हुए जाती है, तो भाई साहब ये टच करेगी यहाँ पे, तो ये आधा आधा पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, ठीक। अब ये वैल्यू अगर मैं फाइंड कर लूँ तो ये दो वैल्यू ऐड हो जाएंगी क्योंकि ये बराबर बराबर है, और यहाँ से मेरे कॉर्ड की वैल्यू निकल जाएगी, ठीक है। फिगर में मत देखना, कुछ ज़्यादा कम बड़ लगता हो, ठीक। तो ये क्या है, एक as a right angle triangle है, समकोण त्रिभुज। अभी हमने फाइंड किया था कि हाइपोटेनियस का स्क्वायर बराबर होता है बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, यानी कि पाँच का स्क्वायर, ठीक। ये 169 नहीं, 13 का स्क्वायर, तो ये हो गया 169 और ये पाँच का स्क्वायर 25, जब इधर आएगा तो हो जाएगा माइनस का बराबर बी स्क्वायर, यानी कि बेस का स्क्वायर। ये हो जाएगा वन डबल फोर, एक सौ चवालीस बी स्क्वायर और B is equal to twelve. That mean आधी दूरी हमने निकाल ली बारह, तो ये भी बारह होगी। जब बारह प्लस बारह मिलके हो जाती है चौबीस सेंटीमीटर, इस क्वेश्चन का आंसर होगा। चलिए फिर आगे बढ़ेंगे। साइन एक्स की वैल्यू दे रखी है बारह बटे सैंतीस और टेन एक्स की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। तो सबसे अच्छा और सरल तरीका यही पाइथागोरस लगाओ और आंसर इसका फाइंड कर लो, ठीक। तो यहाँ से हम बेस निकाल लेंगे। बेस निकालने के बाद टेन की टेन एक्स की वैल्यू हम बता सकते हैं। तो अभी हमने यूज किया था सैंतीस का स्क्वायर माइनस बारह का square is equal to base का स्क्वायर। सैंतीस का स्क्वायर होता है one three six nine minus one four four is equal to twelve B square. नौ में से चार गए पाँच और छः में से चार गए दो, दो और ये बी स्क्वायर। तो बी की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से पच्चीस का पाँच और चार तीन बारह यानी कि तीन, बी बराबर पैंतीस। अब मैं इजीली कह सकता हूँ कि टेन एक्स की वैल्यू जो होगी बारह बटे पैंतीस होती है, यानी कि लंब बटे आधार या फिर परपेंडिकुलर अपॉन बेस जो होता है टेन एक्स होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट होगा। चलिए फिर आगे बढ़ेंगे और अब करना है बॉडमास का यूज हमें, ठीक है। तो इस वाले पार्ट को सबसे पहले हम सॉल्व करेंगे क्योंकि छोटी ब्रैकेट है तो छोटी ब्रैकेट को पहले सॉल्व करेंगे। तो अगर मैं देखूं ये दो पार्ट माइनस के हैं तो इनको ऐड कर लेते हैं, तो पाँच और चार नौ और पाँच और तीन आठ, तो माइनस का हो गया बड़ा और प्लस का हो गया छोटा, तो नौ में से एक गया आठ और आठ में सात गया एक। तो यहाँ से मुझे इस पूरे पार्ट से क्या मिला, माइनस वन पॉइंट एट, और जब ब्रैकेट खुलेगा तो ये मल्टीप्लाई होगी, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, ठीक। अब वन पॉइंट एट और टू पॉइंट थ्री इसमें ऐड हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आठ तीन ग्यारह एक और दो एक तीन चार, चार पॉइंट एट, और ये माइनस का पार्ट इसमें से माइनस हो जाएगा, ग्यारह में से दो गए नौ, तो पॉइंट नौ बचा, पॉइंट नौ बचा इतने का, इतने की वैल्यू पॉइंट नौ है। अब ये ब्रैकेट जब खुलेगा मझली वाली तो ये हो जाएगा माइनस का, पॉइंट नौ पहले का प्लस का है और पॉइंट नौ माइनस का है, तो ये हो गया मिलके जीरो। अगला क्वेश्चन है, कोई व्यक्ति किसी बैंक में आठ हजार रुपये जमा करता है जो वार्षिक एट परसेंट यानी कि आठ परसेंट साधारण ब्याज का भुगतान करता है। आठ वर्ष बाद मिश्रधन होगा, यानी कि जो ब्याज है और जो उसने उधार लिया था वो दोनों मिलके आठ वर्षों के बाद कितने रुपए हो जाएंगे। A person deposits eight thousand rupees in a bank which pays eight percent per annum simple interest. The amount after eight year will be. Simple interest का फार्मूला हमें पता है, एस आई बराबर पी यानी कि प्रिंसिपल रेट इनटू टी, और ये होता है डिवाइड हंड्रेड से। तो पी दे रखा है आठ हज़ार, आर दे रखा है आठ परसेंट और आठ जो दे रखा है वो टाइम दे रखा है डिवाइड बाई हंड्रेड, दो ज़ीरो, और ये होता है आठ का क्यूब पाँच सौ बारह और एक ज़ीरो बचाता, तो ये बन गया हमारा सिंपल इंटरेस्ट। पाँच हज़ार एक सौ बीस रुपये उसे ब्याज देना पड़ेगा और आठ हज़ार रुपये उसने कर्जा लिया था तो तेरह हज़ार एक सौ बीस रुपये जो है वो उसको देना पड़ेंगे। अगला क्वेश्चन है, जब पूर्णांक n को पाँच से विभाजित किया जाता है तो शेषफल तीन प्राप्त होता है। यदि आठ एन को पाँच से विभाजित किया जाए तो शेषफल क्या होगा? ठीक है, तो जो शेषफल है हमें पता है ये तीन मिल रहा है और आठ एन में हम एन की जगह तीन रख देंगे तो ये चौबीस हो गए नंबर। अब इस चौबीस नंबर को हम करेंगे पाँच से डिवाइड, पाँच चौका बीस, यानी कि यहाँ पर हमें चार जो है शेषफल मिल रहा है। तो इंग्लिश में है when an integer n is divided by five the remainder is three, what is the remainder if eight n is divided divided by five. तो रिमाइंडर होगा फोर। ठीक है, तो करना क्या, जो रिमाइंडर बच रहा था पहले उसको एट एन से यानी कि एट से मल्टीप्लाई कर देंगे, या जितना भी बोलता है यहाँ पर, बस एन की जगह हमें ये रिमाइंडर पुट कर देना है। तो आठ तीन चौबीस होता है, उस चौबीस को पाँच से डिवाइड कर देंगे, यहाँ से हमें फोर जो है वो शेषफल या फिर रिमाइंडर बच गया। अगला क्वेश्चन है, फिर बार ग्राफ से ही है, वेतन के प्रतिशत के रूप में सबसे अधिक कर निम्न में से किसका है? ठीक है, सबसे ज्यादा कर किसका है? तो हमने चेक किया था, बी का आई थिंक सबसे कम था, ठीक है, बी का सबसे ज्यादा था, सबसे अधिक, हाँ पिछले क्वेश्चन में पता नहीं ध्यान नहीं रहा, सी था ऑप्शन उसका। ठीक है, तो करना क्या वही है जो मैंने बताया था, नौ सौ पचास डिवाइडेड बाई अठारह हज़ार गुणा सौ, दो जीरो दो जीरो, ये अठारह पंजे नब्बे और इधर बचा पाँच, अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तीन चौवन, फिफ्टी थ्री पॉइंट समथिंग आएगा, ठीक है। और एक दो और चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो कर में हम इसको चेक कर लेते हैं, छः सौ बटे सोलह हज़ार, दो ज़ीरो, ये वन, ये हो गया पंद्रह और ये हो गया चार, तो यहाँ से मिलेगा चार तीन बारह और एक मिनट ये फाइव पॉइंट थ्री होगा, ठीक है, ये ज़ीरो कट गया था इससे, नौ सौ पचास यहाँ, ठीक, तो ये हो गया चार तीन बारह और थ्री सेवन फाइव, ठीक है। तो जितने भी अब हम चेक करेंगे, चाहे ये वाला चाहे ये वाला, वो इससे 5.3 से कम ही आएगा, यानी कि बी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। तो करने का तरीका ऐसा ही है। फिर आगे बढ़ते हैं, 21 है कि फिर से बार ग्राफ का है, वेतन के प्रतिशत के रूप में सबसे कम व्यय यानी कि एक्सपेंडिचर, फिर से वही इसमें किसका है सबसे कम, ठीक। तो सबसे कम हमने अभी सी का चेक किया था और इसका भी देख लेते हैं, चार सौ पचास डिवाइडेड बाई बारह हज़ार गुणा सौ, दो ज़ीरो और ये पंद्रह तीन चौका बारह, तो ये होगा सेवन थ्री फाइव, ठीक है। और सी का चेक कर लेते हैं, पाँच सौ पचास डिवाइडेड बाई पंद्रह हज़ार गुणा सौ, दो ज़ीरो एक ज़ीरो, पाँच तीन पंद्रह, पाँच ग्यारह, तीन तीन नौ, दो बचे, तीन छः अठारह, थ्री पॉइंट सिक्स आएगा, ठीक है। तो बाकी जो होगा, ये निम्न की बात चल रही है सबसे कम की, तो थ्री पॉइंट सिक्स से सब ऊपर होंगे, थ्री पॉइंट सेवन फाइव है और बाकी चेक करेंगे तो वो भी ऊपर होंगे, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो इसका करेक्ट होगा। लेकिन करना हमें चारों ही है, फिर से मैं बता रहा हूँ, इसमें कहीं भी शॉर्टकट नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है tan theta is equal to twenty upon twenty one, तो हमें sine theta minus cos theta divided by sine theta plus cos theta की वैल्यू बतानी है। If tan theta is equal to twenty upon twenty one then the value of this, ठीक। तो अगर मैं इस टेन थीटा को लिख दूं sine theta upon cos theta और ये वैल्यू है, ठीक है, तो जो सामने सामने की वैल्यू यानी कि इसकी है, साइन थीटा की वैल्यू ट्वेंटी और कॉस थीटा की वैल्यू ट्वेंटी वन। अगर इस इसकी वैल्यू पूछ रहा है तो मैं यहाँ पुट कर देता हूँ, साइन थीटा की जगह बीस माइनस इक्कीस डिवाइडेड बाई बीस प्लस इक्कीस minus one upon forty one, that mean option number A. इसको आप पाइथागोरस से भी कर सकते हैं, सेम आंसर आएगा, ठीक है, बट बेटर ये है कि कम समय में आप इस तरीके से करें तो यहाँ से आपको ईजिली और कम समय में आप सॉल्व कर सकते हैं। अगला है एक्स स्क्वायर प्लस एक बटा एक्स स्क्वायर बराबर थर्टी एट, तो हमें एक्स माइनस एक बटा एक्स की वैल्यू बतानी है। If x square plus one upon x square is equal to thirty eight then what is the value of x minus एक बटा एक्स। अगर मैं एक्स स्क्वायर प्लस एक बटा एक्स स्क्वायर, यहाँ पर माइनस टू और इधर भी माइनस टू घटा दूं, ठीक है, इक्वेशन में कोई फर्क नहीं है। ऐसा करा मैंने इसलिए क्योंकि ये फिर एक्स एक्स कट जाएगा, ठीक है, तो एक ही बात है। अब ये बन जाएगा x माइनस एक बटा एक्स का होल स्क्वायर, और यहाँ से अड़तीस माइनस दो छत्तीस, इसका रूट निकालूंगा तो x माइनस एक बटा एक्स बराबर छः, और यही हमें फाइंड करना था अपने क्वेश्चन में, यानी कि x माइनस एक बटा एक्स की वैल्यू। अगला क्वेश्चन है, तीन संख्याओं का योगफल सेवन उनासी है, ठीक है, यदि पहली संख्या दूसरी संख्या का अनुपात चार और सात है, दूसरी संख्या और तीसरी संख्या का अनुपात चार और पांच है, तो दूसरी संख्या हमें बतानी है। The sum of three number is 79 if the ratio of the first number to the second number is four is to seven and that of the second number to the third number is four is to five, then the second number is. तो पहले तो मैं रेशियो सही कर लेता हूं, ठीक है। X plus Y plus Z की वैल्यू उन्होंने 79 दे रखी है और बोला है कि x y का रेशियो है चार और सात और y और z का रेशियो है चार और पाँच। मैं देख रहा हूं कि y जो है, ठीक है, y जो है इसमें भी है और इसमें भी है, दोनों में कॉमन है, ठीक है, कॉमन है तो इसको हम करेंगे कॉमन बनाने के लिए, यानी कि एक नंबर बनाने के लिए यहाँ पर चार से मल्टीप्लाई और इसको सात से मल्टीप्लाई, तो ये मिल जाएगा मुझे चार चौक सोलह और ट्वेंटी एट अट्ठाईस, ये मिल जाएगा सात चौक अट्ठाईस और ये पैंतीस। डेट मीन y की वैल्यू जो है वो ट्वेंटी एट है। तो अगर मैं रेशियो तीनों का देखूं सोलह अट्ठाईस और पैंतीस, अगर इसको एज अ यूनिट सम को मैं सम कर लूँ इनका मतलब, तो ये हो जाएगा सेवेंटी नाइन। डेट मीन जो जिस अनुपात में बांटा गया था संख्याओं को वो इसी में है, सोलह अट्ठाईस और पैंतीस। मुझसे पूछा था दूसरी संख्या यानी कि वाई वाली, तो वो होगी ट्वेंटी एट और यही इसका है आंसर। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक किशोर को कोई वस्तु सात हज़ार एक सौ साठ रुपये में बेचने पर बीस परसेंट की हानि हुई है। तीस परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए उसे इस वस्तु को किस मूल्य पर बेचना चाहिए था? तो सात हज़ार एक सौ साठ रुपये पे बेची है और बीस परसेंट की हानि हुई है, डेट मीन उसने एट्टी परसेंट पे उसको बेचा था, लेकिन अब उसे फ़ायदा कमाना है, तीस परसेंट फ़ायदा कमाना है, तो एक सौ तीस परसेंट पे उसे बेचना होगा। हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल आउट, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो, और ये हो गया दो चौक आठ, दो तीन छः, दो पंजे दस, दो अट्ठे सोलह, दो तीन चार, सत्रह, दो नहीं अठारह, ये दो अट्ठे सोलह, दो पंजे दस। इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तेरह से, तेरह पंजे पैंसठ, कैरी के छः, तेरह नीम एक सौ सत्रह और छः तेईस, बारह, तेरह अट्ठे एक सौ चार और बारह एक सौ सोलह, यानी कि डेट मीन बी वाला ऑप्शन जो है वो इसका करेक्ट होगा। ठीक है, तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें, और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक देना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि हम आने वाली वीडियो में उसको अमल में ला सकें। Thank you very much.